हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, हम जनवरी महीने की current affairs में उनके महत्वपूर्ण दिवस और उसकी थीम के बारे में पढ़ रहे थे। मैंने इससे पहले आपको भाग एक और दो पढ़ाया है, जिसमें मैंने ट्रिक के साथ आपको सारा ही कुछ जो है वो क्लियर करवा दिया है। तो आज मैं उसका भाग तीन एमसीक्यू के रूप में लेके आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं उसका पहला प्रश्न, राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है ए, दो जनवरी, पाँच जनवरी, छह जनवरी या फिर सात जनवरी। तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है पाँच जनवरी। मैंने इसको आपको कैसे याद करवाया था कि पाँच से यानी पंछी, पाँच यानी पंछी। तो हर एक जन का ये फर्ज बनता है कि वो पक्षियों की जो विलुप्त प्रजाति है उसको संरक्षित करे, या फिर हमने, हम उसे दूसरे ढंग से भी याद कर सकते हैं कि हमें पक्षियों को जो है वो कैद में नहीं रखना है, उन्हें आज़ाद छोड़ देना है। तो बस इसी तरह से आप उनको पंछी के रूप में याद कर ले, पंछी यानी पाँच। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए हमारा अगला प्रश्न है, नौ जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? प्रवासी भारतीय दिवस, गुरु गोविंद सिंह जयंती, भारतीय सेना दिवस या फिर राष्ट्रीय बालिका दिवस। तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है प्रवासी भारतीय दिवस। तो इसको मैंने कैसे याद करवाया था कि जैसे आजकल कोविड के टाइम पे अगर आप किसी भी जन से ये कहेंगे कि क्या आप अपने बच्चों को बाहर भेजेंगे, तो आपका आंसर क्या होगा? नो। तो वो जन क्या आंसर देगा आपको? नो। नो से बन गया नो और जन से जनवरी। तो चलिए फ्रेंड्स, बन गया हमारी ट्रिक। नौ जनवरी को मनाया जाता है प्रवासी भारतीय दिवस। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न है, विश्व ब्रेल दिवस की थीम क्या है? विश्व ब्रेल दिवस की थीम क्या है? हमारे भविष्य को आकार दें, आत्मनिर्भर भारत में योगदान, स्वयं से पहले सेवा, सीमा शुल्क डिजिटल परिवर्तन को बढ़ाना। तो फ्रेंड्स, विश्व ब्रेल दिवस, तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि विश्व ब्रेल दिवस जो है दृष्टिबाधित जो मतलब लोग हैं उनके लिए मनाया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, विश्व ब्रेल दिवस की थीम क्या है? तो इसके ऑप्शन हैं, हमारे भविष्य को आकार दें, आत्मनिर्भर भारत में योगदान, स्वयं से पहले सेवा, सीमा शुल्क डिजिटल परिवर्तन को बढ़ाना। तो फ्रेंड्स, मैंने इसको कैसे आपको याद करवाया था कि ब्रेल दिवस उन दृष्टिबाधित लोगों के लिए मनाया जाता है जो मतलब आपको पता है दृष्टिबाधित यानी देख नहीं सकते, तो उन्हीं के लिए। और क्या बताया था कि हर एक जन अगर किसी मतलब घर, किसी के घर में अगर कोई ऐसा बच्चा पैदा होता है जो देख नहीं सकता, तो वो पेरेंट्स यानी वो माता पिता अपने आप को लाचार महसूस करते हैं और उन्हें उसके भविष्य की चिंता हो जाती है। तो बस भविष्य से ही हमारा बन गया, हमारे भविष्य को आकार दें। तो हमारा ए ऑप्शन जो है वो सही है। हमारा अगला प्रश्न है, युद्ध अनाथों का विश्व दिवस कब मनाया जाता है? युद्ध अनाथों का विश्व दिवस कब मनाया जाता है?
छह जनवरी, सात जनवरी, नौ जनवरी या फिर दस जनवरी। तो फ्रेंड्स, इसको मैंने याद करवाया था आपको अनाथों। अनाथ किसी भी अगर बच्चे को देखे, कोई भी जन अनाथ है जिसके माता पिता नहीं है तो क्या नहीं लगता उस जन को? अच्छा नहीं लगता। बस आपने अच्छा वर्ड पकड़ लेना है और अच्छा से बन गया छः। तो हमारा ऑप्शन ए जो है वो सही है। हमारा अगला प्रश्न है, भारतीय प्रवासी दिवस की थीम है स्वयं से पहले सेवा, वैश्विक परिवार दिवस, सीमा शुल्क और डिजिटल परिवर्तन को बढ़ाना, आत्मनिर्भर भारत में योगदान। तो देखिए इस थीम को भी मैंने कैसे आपको याद करवाया था कि कोई भी अगर अपने देश से दूसरे देश में जाता है, किस लिए जाता है वो? वहां पे काम करने के लिए, ठीक है, आत्मनिर्भर बनने के लिए। तो बस बन गया हमारी थीम ये कि आत्मनिर्भर भारत में योगदान, डी ऑप्शन, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है, भारतीय थल सेना दिवस मनाया जाता है। भारतीय थल सेना दिवस मनाया जाता है नौ जनवरी, बारह जनवरी, पंद्रह जनवरी या फिर सतारह जनवरी। फ्रेंड्स, ये भी मैंने आपको याद करवाया था कि हमारी जो सेना है वो इतनी चौकन्नी है कि बिना मतलब किसी की भी पहचान के किसी भी एक जन को इस थल पे, हमारी भारतीय जमीन पर यानी थल पे पंजा यानी पांव तक नहीं रखने देती। तो बन गया एक पांच, एक पांच यानी पंद्रह, कि हमारी भारतीय सेना इतनी चौकन्नी रहती है कि किसी भी अजनबी को, किसी भी एक अजनबी को या एक जन को बिना मतलब पहचान के अपनी थल पर, अपनी जमीन पर पंजा यानी पांव नहीं रखने देती। तो बन गया हमारा पंद्रह जनवरी। हमारा अगला प्रश्न है, ग्यारह से सतारह जनवरी को मनाया जाता है। ग्यारह से सतारह जनवरी को मनाया जाता है। चलिए ऑप्शनें पढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह, भारतीय प्रवासी दिवस, मानव तस्करी जागरूकता दिवस। तो फ्रेंड्स, मैंने जैसे आपको बताया था कि एक एक जन को, हर एक जन को या एक एक जन को सड़क के नियमों का पालन करना चाहिए। अगर वो सड़क के पालन मतलब नियमों का पालन नहीं करेगा तो उसका जीवन किसमें आ जाएगा? खतरे में आ जाएगा। एक एक जन यानी ग्यारह और खतरा यानी सतारह। तो क्या हो गई हमारी ऑप्शन कि क्या करना चाहिए? सड़क के सभी सुरक्षा नियमों का पालन करना चाहिए। तो बस बन गया हमारा मतलब आंसर बी आंसर, राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह।
गो।
हमारा अगला प्रश्न है, जनवरी 2022 को मनाए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की थीम क्या थी? बस हमने यहाँ से देखना कि अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, और मैंने कैसे याद करवाया था कि आजकल शिक्षा का स्वरूप जो है वो इतना बदल गया है, इतना मुश्किल हो गया है कि हर एक मतलब इंसान को कंपटीशन करने के लिए 24-24 घंटे पढ़ना पड़ता है। क्योंकि आजकल क्या हो रहा है, कई पाठ्यक्रम बदल रहे हैं और शिक्षा का सारा ही स्वरूप जो है वो बदल रहा है। तो चलिए ऑप्शनें पढ़ते हैं।
पाठ्यक्रम बदलना, शिक्षा बदलना, स्वयं से पहले सेवा, हमारे भविष्य को आकार दें, आत्मनिर्भर भारत में योगदान। तो फ्रेंड्स, मैंने बताया था कि जैसे कि पाठ्यक्रम बदल रहा है और शिक्षा भी बदल रही है तो हमारा ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। पाठ्यक्रम बदलना, शिक्षा बदलना। हमारा अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है 24 जनवरी 25 जनवरी 26 जनवरी या फिर 27 जनवरी। तो ये भी कैसे किया था हमने याद कि किसी के भी घर में, किसी भी जन के घर में, चाहे दो बच्चे हों, चाहे चार बच्चे हों, उसमें बालक भी हों और बालिकाएँ भी, तो क्या करें कि उस जन का फ़र्ज़ बनता है कि वो अपने बालिकाओं को भी बालकों के बराबर का अधिकार दें और उन्हें भी मतलब बालकों की तरह ही रखें, उन्हें आत्मनिर्भर बनाएँ, उनके पालन पोषण का ध्यान रखें। मतलब 24 घंटे उसका मतलब बालिका का भी जैसे बालक का ध्यान रखते हैं वैसे ही बालिका का भी ध्यान रखें। तो हमारी बन गई ट्रिक ये वाली 24 जनवरी। हमारा अगला प्रश्न है 6 जनवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो हमारी ऑप्शन है राष्ट्रीय पक्षी दिवस, विश्व ब्रेल दिवस, युद्ध अनाथों का विश्व दिवस, भूतपूर्व सैनिक दिवस। तो यह हमने कैसे याद किया था कि अगर किसी भी जन को कोई ऐसा बच्चा दिखता है जो अनाथ हो और उसके, तो फिर हमें कैसा मतलब उस जन को अच्छा नहीं लगता, मतलब उस बच्चे को देखकर उस जन को अच्छा महसूस नहीं होता। तो अच्छा में हमें किसकी आवाज आ रही है? छह। तो यहाँ पे ऑप्शनों में हम पढ़ लेते हैं, राष्ट्रीय पक्षी दिवस, विश्व ब्रेल दिवस, युद्ध अनाथों का विश्व दिवस। तो फ्रेंड्स हमें आंसर मिल गया कि अनाथों, अनाथों को देखकर या वैसे बच्चे जिनके माता पिता नहीं है हमें अच्छा नहीं लगता। तो हमारा सी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है। हमारा अगला प्रश्न है, 30 जनवरी को मनाए गए विश्व कुष्ठ दिवस की थीम क्या थी? United for dignity, save yourself to save your family, make Hindi a part of public opinion, service before self. तो मैंने क्या बताया था कि विश्व कुष्ठ दिवस कि हमें जिन जिन व्यक्तियों को कुष्ठ हो गया हो या जिसे कोढ़ का रोग भी कहा जाता है, तो उनके गौरव और सम्मान को बनाए रखना है, उन्हें मतलब एक तरह से मतलब ग्लानि का अनुभव नहीं करवाना है। तो यहाँ पे बस हम मीनिंग ढूंढेंगे कि ग्लानि, ग्लानि कौन सी हुई कि मतलब उनको उनके गौरव सम्मान को बनाए रखना है। तो गौरव और सम्मान यानी डिग्निटी। तो हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, यूनाइटेड फॉर डिग्निटी। हमारा अगला प्रश्न है, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स विश्व हिंदी दिवस, दिवस जो है वो 10 जनवरी को मनाया जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस किसकी याद में मनाया जाता है? भारतीय प्रवासी दिवस तो ये तो आपको पता ही है कि 9 जनवरी को क्या मनाया जाता है? भारतीय प्रवासी दिवस, ठीक है? लेकिन ये किसकी याद में मनाया जाता है? तो चलिए ऑप्शन पढ़ते हैं। तो हमारे ऑप्शंस हैं महात्मा गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू जी, वल्लभ भाई पटेल या फिर स्वामी विवेकानंद। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगी कि 9 जनवरी को जो प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, ये महात्मा गांधी जी की याद में मनाया जाता है, क्योंकि ये 9 जनवरी 1915 को दक्षिण अफ्रीका से भारत जो है वो आए थे। बस इन्हीं की याद में तब से ये मनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि मैंने जिस ढंग से आपको ये प्रश्न करवाए हैं, आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। और आपको मेरी मेहनत थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।